हलो गाइस पेलकॉम डूटेजी मेडी नीस तो गाइस आज हम बात करेंगे एविंजर 4 के बारे में तो जैसा कि आप सब जान दो कि एविंजर 4 में आदे से ज़्यादा केरेक्टर मारे जा चुकी हैं बट टाइम ट्रेवलिंग के होने के साथ-साथ ये सारी केरेक्टर पापस भी आएंगे और इंपोर्टन्ट होगा थैनोस को हराना जो कि इनका में मिशन होगा तो टू डैमेंशन में जाना एविंजर का काफी डिफरेंट होगा हम मार्वर फैंस के लिए जो कि हम कामे बुक में देखते आ रहे हैं काफी तरीके से डिफरेंट तरीके से बट वो हमें लाइव एक्शन में देखने को मिलेगा और इसके साथ-साथ एविंजर 4 में टू डैमेंशन के जाने के साथ-साथ हमें जो भी कैरेक्टर देखेगा जो भी मूवी के मुमेंट होंगे उससे कई सारी मूवी निकलेगी क्योंकि एविंजर 4 MCU की फेस 3 की लाष्ट मूवी होने वाली है उसके बादे Spider-Man, Guardian of the Galaxy Vol. 3, Doctor Strange 2, Black Panther 2 और उसके बाद अभी हाली की न्यूज से ये पता चाला है कि आपको Guardians के सीन में जी हाँ अगर कोई Secret War या Space War कुछ भी होगा तो उसमें जो कैरेक्टर आएंगे More, Extra More जो की एक Epic Journey होगी जैसा कि आप स्क्रीन शॉट देख रहे है Marvel, Avenger, Untitled, May 3, 2019 ये एक वो थोट है जिसमें साब सब लिखाए Epic Journey तो Epic Journey में आपको Secret War यानि कि Space War में आपको ट्रैम ट्रेवलिंग के साथ, Two Dimension के साथ कुछ ऐसे केरेक्टर दिखेंगे जो की MCU Phase 4 के होंगे जिसमें की Galactors भी आता है तो Finally अगर MCU की डील हो जाती है Fox से तो हमें Galactors, Internals MCU Force 4 में दिखेंगे चुकि काफी कमाल का होगा अब Finally Internals, Movie आतो रही है और Confirm ये हुगा है कि James Gunn उसे डिरेक्ट करेंगे जो कि Guardian the Galaxy Volume 3 के बाद से डिरेक्ट करना चालू करेंगे जो कि MCU भी सबसे बेस्ट मूवी होने वाले है क्योंकि एक Avenger टीम का आपको टीम अप Nashed Internals में दिखने वाला है तो इसका introduction सबसे बेस्ट है Avenger 4 में दिखाना जिसमें की हमें Space 4 में ये सारे केरेटर दिख सकती है जो कि एक छोटे-छोटे मूवमेंट पर आ सकते है तो अभी ये फिलाल निउस आई है मेरे पास तो गाईस आच के लिए बस इतना है अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लिए लाइक कमें शेयर करो जोबंद इस वीडियो नहीं देख रहे हैं सब्सक्राइब करो बाबाई जा रहो